आफ्टरनून। अब हम सब जानते हैं कि अगर हमें अपनी ग्रेड बनानी है तो हमें अपना ग्रीन रे एक्टिवेट करने की ज़रूरत और ग्रीन रे तब तक एक्टिवेट नहीं होता जब तक आपका ऑरेंज और येलो रे एक्टिवेट नहीं होगा। कुओ कहते हैं कि नकारात्मक तौर से अगर बोला जाए तो आपके जितने गैजेट्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स जो कम्युनिकेशन डिवाइसेस आप लोग इस्तेमाल करते हो, मतलब कि फ़ोन, टेलीविज़न, कंप्यूटर, इस तरह की जो चीज़ें हैं ये इसलिए बनाई गई हैं ताकि आपका ध्यान और साथ में स्पोर्ट्स भी, जो लेस कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स और गेम्स होते हैं, जैसे आप लैपटॉप के ऊपर गेम खेल रहे हो, टीवी के ऊपर गेम खेल रहे हो, वो क्या बोलते हैं उसको, इलेक्ट्रॉनिक गेम्स को, तो काफ़ी सारे ऐसे गेम्स, वो electronic, non non electronic sports, इस तरह की चीज़ें इसलिए बनाई गई हैं ताकि आप लोगों से मिलो जुलो नहीं, लोगों से बातें ना करो, लोगों के साथ आपका प्यार ना बढ़े, आपका ऑरेंज और रे ऑरेंज और येलो चक्र जो है वो ब्लॉक हो जाए, और वो ब्लॉक होगा तो आपका हार्ट चक्र ब्लॉक होगा, और हार्ट चक्र ब्लॉक होगा तो आप असेंड नहीं कर सकते, आप आपकी ज़िंदगी में कभी प्यार नहीं आएगा, ना आएगा ना आप दे पाओगे। धीरे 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 उसकी कंपनता कम होती जाएगी। नारंगी रे रिश्ते हमारी आध्यात्मिक मिलों के लिए ग्रिस्ट का एक बड़ा हिस्सा है, मतलब कि हमारे आध्यात्मिक आ, मिल या काम, जो काम कर काम अगर इन आध्यात्मिक रास्ते पर अगर हमने जाना है तो उसका एक बड़ा हिस्सा है। इसका कारण यह है कि हमारी चक्की बारीक पीसती है और उस उनके काम में जो चबाया जाता है वह हमारी भावनाओं को परेशान करता है। <laughs> इसका मतलब ये है कि जो मिल है, अगर हम उसे आध्यात्मिक मिल कहें तो उसका एक बड़ा हिस्सा है, क्योंकि उसके अंदर जो आप आ, आटा पिसते हैं आ, वो इतना बारीक पीसा जाता है कि उसके अंदर जो पिस जाता है वो हमारी भावनाओं आ, हमें बुरा लगता है, मतलब हमारी भावनाओं को परेशान करता है। How do I explain this? Okay, let me just read ahead. इसी कारण से किसी रिश्ते में काम करना अक्सर असुविधाजनक होता है, चाहे अपने साथ या किसी अन्य व्यक्ति के साथ।
हम पहली डेट पर या किसी अजनबी से बात करते समय अपने रविवार के शिष्टाचार को अच्छी तरह निभाते हैं। हम रोल प्लेइंग की कल्पना को कई तरीकों तक, कई तारीखों तक भी जारी रख सकते हैं। हालांकि अंततः दोनों पक्ष रिश्ते को वास्तविक होना चाहिए और खुद को ईमानदारी से व्यक्त करना चाहिए। दोनों पक्ष रिश्तों को मतलब दोनों को, दोनों तरफ के लोगों को, और उत्प्रेरक उत्पन्न होता है। अक्सर जब हम वास्तविक हो जाते हैं तो हमें एक दूसरे से जो कहना है वह सुनना दूसरे के लिए दर्दनाक होगा, और फिर भी रिश्तों को इतनी गहरी ईमानदारी की आवश्यकता होती है कि दोनों भागीदारों की आध्यात्मिकता को अनुमति आ, को विकास की आ, दोनों की आध्यात्मिक विकास को, दोनों को आध्यात्मिक विकास की अनुमति मिल सके, मतलब अम, दोनों का विकास हो सके। दो ज़रूरत होती है कि दोनों साझेदारों का आध्यात्मिक विकास हो सके। I am sorry about all this stumbling because Google Hindi, so मुझे उसे समझने में और उसको एक्सप्लेन करने में थोड़ा वक्त लगता है। तो वो बेसिकली ये कह रहे हैं कि जब हम लोगों से मिलते हैं, पहली बार मिलते हैं, डेट पे जाते हैं, कभी कभार मिलते हैं, तो हम उनसे अच्छा शिष्टाचार करते हैं, उनसे व्यवहार सही तरीके से करते हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि कोई हमारे बारे में गलत सोचे। लेकिन जब कोई इंसान एक दूसरे से बार बार मिलता है, किसी न किसी दिन जब उनकी असलियत बाहर आती है तो फिर बुरा लगता है। अगर यही लोग एक दूसरे को वो बातें खुलकर बताएंगे जो वो मन में उनके बारे में सोच रहे हैं, तो दोनों को ही अच्छा नहीं लगेगा। अगर इंसान पहले दिन से ही बी योरसेल्फ, अगर आप पहले दिन से ही जो हैं जैसे हैं स्वाभाविक तरीके से जिएं और प्रेम से जिएं, मतलब स्वाभाविक तरीके से जीना है, लेकिन अगर आपका स्वभाव प्रेम वाला नहीं है तो पहले दिन से ही दिक्कत आ जाएगी। तो उसके बाद जब लोग एक दूसरे को जानने लगते हैं, तब एक दूसरे में आ, मुश्किलें आने लगती हैं, तब वो एक दूसरे के कैटलिस्ट बन जाते हैं। जब उनको एक दूसरे की असलियत पता चलती है तो उन्हें, अगर हम सारी चीज़ें जो अब तक हम only planet of choice, universal laws, law of one, इन सारी चीज़ों को अगर न, और अब तक जो हमने living the law of one और लॉ ऑफ वन में सुना, सीखा, अगर हम उसको मद्देनज़र रखते हुए एक उसको समराइज करना है तो बेसिकली जब हम किसी को किसी की तरफ अच्छे से व्यवहार करते हैं क्योंकि हम कभी-कभी मिलते हैं या पहली बार मिल रहे हैं या चार बार ही मिले हैं, तो उन्हें अपना असली रूप नहीं दिखाते। और जब आप एक दूसरे को लंबे समय से जानने लग जाते हो तो हम एक दूसरे को टेकन फॉर ग्रांटेड लेने लगते हो, जो कि सबसे बड़ी गलती होती है किसी भी रिश्ते में। उसके बाद दूसरी गलती ये कि जो आपने अपने चेहरे पर नकाब ओढ़ रखा था, मास्क लगाया था, जब आपने उसे उतारा तो आप दोनों एक दूसरे के कैटलिस्ट बन गए। तब पता चलता है कि आपको इस इंसान से कुछ सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि ये इंसान का होना, बोलना, उसके कर्म कर्म आपको तकलीफ दे रहे हैं। इसका मतलब आपको उससे कुछ सीखने की ज़रूरत है, इसीलिए वो इंसान आपकी ज़िंदगी में आया है। अगर तब उससे चिढ़ के, लड़ के अलग हो जाएंगे तो जो दूसरा मिलेगा वो भी ऐसा ही करेगा, क्योंकि आपने अपना लेसन नहीं सीखा। तो आपको उस समय पर वो लेसन सीखने की ज़रूरत है कि मुझे इसकी ये बात बुरी क्यों लग रही है। इसका मतलब अगर हम लॉ ऑफ अट्रैक्शन पे जाते हैं, लॉ ऑफ रेजिस्टेंस पे जाते हैं, तो हमारे अंदर कुछ ऐसा है जिसकी वजह से हमने उस इंसान को अपनी ज़िंदगी में अट्रैक्ट किया, नंबर वन। हमारे अंदर कुछ ऐसा है, हमने इस चीज़ को नहीं चाहा और गलत चीज़ के ऊपर फोकस किया, इसलिए हमने इस इंसान को अपनी ज़िंदगी में आकर्षित किया, नंबर टू। नंबर थ्री, इस इंसान के अंदर जो चीज़ है, आ, नहीं, ये इंसान जो मेरे अंदर जो भावनाएं उत्पन्न कर रहा है वो नकारात्मक नेगेटिव इमोशंस मुझे क्यों फील हो रहे हैं, मेरा कौन सा ट्रिगर बटन दब रहा है। अब जब वो ट्रिगर बटन दब रहा है, इसका मतलब कि आपका कोई इनर चाइल्ड इशू है, मतलब कि बचपन से कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है, हुआ है जो आपको ट्रिगर कर रहा है, इसलिए उसको ट्रिगर बटन कहते हैं। उस इंसान ने मेजर कुछ नहीं किया, लेकिन एक बटन ट्रिगर किया। अब आपको क्या जरूरत है, उस बटन को जाके हील करने की जरूरत है कि वो बचपन में या पास्ट में जो बटन दब गया था, मतलब बटन बन गया था, वो अब दबा है, तो पहले उसको ठीक करो। उसकी वजह से मेरी धारणाओं में, मेरे सबकॉन्शियस माइंड में कुछ इस तरह की बातें बस गई हैं जो मुझे तकलीफ देती हैं। आगे पढ़ती हूँ। अक्सर जब हम वास्तविक हो जाते हैं तो हमें एक दूसरे से जो कहना है वह सुनना दूसरे के लिए दर्दनाक होगा, और फिर भी रिश्तों में इतनी गहरी ईमानदारी की ज़रूरत होती है कि दोनों साझेदारों का आध्यात्मिक विकास हो सके। अब ऑरेंज रे का जो ताल्लुक है वो है आपकी सेक्स लाइफ से।
आपके सेक्सुअलिटी से। तो ऑरेंज रे मतलब ठीक है, बाकी सबसे भी ये रिश्ते का ताल्लुक है, लेकिन खास करके उस इंसान से है जिसके साथ आप सेक्स करते हो या जिसके साथ आप सेक्स करना चाहते हो या करने की संभावना हो सकती है। अ, तो ये आपका या पति है, पत्नी है, गर्लफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है। तो ऐसे में इस इंसान के साथ आपने सेक्सुअल इंटीमेसी बनाकर आपने स्पिरिचुअल अवेकनिंग करनी है, मतलब अपनी कुंडलिनी को जागृत करना है। तो उसके साथ वो जो इंटीमेसी है, जो नज़दीकी है, जो कामुकता है, उसके बीच में ये एक दूसरे का स्वभाव अगर आ जाता है तो बहुत दिक्कतें पैदा होती हैं। It's a circle. उसने आपको कुछ ऐसा कहा जिसने आपको ट्रिगर किया, आपका सेक्स करने का मन नहीं किया, सेक्स करने का मन नहीं किया तो उसने फिर आपको कुछ ऐसा कह दिया। तो सेक्सुअलिटी अपनी जगह है, सेक्स के, how do I say this, बिस्तर में एक दूसरे को खुश रखना अपनी जगह है। हो सकता है that person may be very good in bed, possible, और सेक्सुअली आपको उससे कोई शिकायत नहीं, लेकिन उसका जो स्वभाव है वो इस तरह का है कि वो आ, जो पहले आपको नहीं पता था, क्योंकि उसने पहले, you know, everybody puts the best foot forward, अच्छे से बात करना, प्यार से बात करना, केयर करना, वक्त देना, मैसेज करते रहना, कॉल करना, और बाद में बिजी था, समझ में नहीं आ रहा, कर दूंगा, रोज रोज क्या बात करूं। तो इस तरह से जो चेंजेस आते हैं, अगर इंसान शुरू से ऐसा रहे तो आगे चल के कभी शिकायत ही नहीं होती, लेकिन शुरू से अलग रहे और बाद में बदल जाए तब शिकायतें होती हैं, और तब फिर अ, अ, शारीरिक तौर पे नजदीक आने का मन नहीं करता। इसीलिए अगर इन चीज़ों को अगर आप बीच में से हटा दें तो सेक्सुअलिटी के द्वारा आप अपनी कुंडलिनी को जागृत करके अपनी आध्यात्मिक उन्नति कर सकते हैं। इसीलिए हमें अपनी नारंगी किरण को खुला रखने के लिए अपने रिश्तों के दौरान अपनी चमकती सच्चाई को साझा करना चाहिए। मतलब कि you should always be honest right from the beginning and be yourself. एक बार एक निश्चित मात्रा में विश्वास उत्पन्न हो जाता है, एक निश्चित मात्रा में रिश्तों में विश्वास उत्पन्न हो जाता है। आवश्यक संचार के ये समय आसान हो जाते हैं। आवश्यक वो आ, मतलब कि एक बार शुरू से आपने एक दूसरे से मतलब जैसे सहज तरीके से बातचीत की और एक दूसरे को अपनी सच्चाई बयान की, तो एक रास्ता खुल जाता है जब आप कल को कुछ और भी बात करना चाहो तो बड़े आराम से प्यार से बैठ के बात कर सकते हो। उसके लिए आपको दस बार सोचना नहीं पड़ेगा, झिझकना नहीं पड़ेगा। लेकिन दर्दनाक भावनाओं के बारे में बात करने की असुविधा वास्तव में कभी दूर नहीं होती। मतलब कि जब आपको तकलीफ हो रही है, आपको दुख हो रहा है और कुछ चीज़ें आपकी ज़िंदगी की जो आपको जितनी बार याद करते हो दुख देती हैं, उसके बारे में शायद बात करने से पहले आप सोचें और हर बार सोचें, क्योंकि हो सकता है वो आपकी ज़िंदगी का एक वो हिस्सा है जिसके बारे में आप बात नहीं करना चाहते या सामने वाले को बताना नहीं चाहते। तो फिर क्या ये कोई आश्चर्य की बात है कि हम उन मनोरंजनों का सहारा लेते हैं जिनमें एक साथ गुणवत्तापूर्ण समय बिताना शामिल नहीं है? मतलब कि जब आप एक दूसरे से दिल की बात कह ही नहीं सकते, तो क्या ये फिर आ, समझ में नहीं आ रहा या या कोई सरप्राइज की बात है कि जब हम एक दूसरे के साथ भी होते हैं तो फ़ोन पे लगे रहते हैं, टीवी देखते रहते हैं, मूवी चले जाएंगे, गाने सुनते रहेंगे, गेम्स खेलेंगे इलेक्ट्रॉनिक या दूसरे, ताकि एक दूसरे से अपने दिल की बात ना कर पाए, कर, ना करनी पड़े और उसके अंदर इमोशंस शामिल ना हो या आ, आ, बताना ना पड़े कि एक्चुअल मुद्दा क्या है। हाँ, आज मैं गुस्से में हूँ, क्यों हूँ नहीं बताना, क्यों? क्योंकि तुम नहीं समझोगी। क्यों नहीं समझोगी? क्योंकि तुमने उसे कभी अपने आप को समझने का मौका नहीं दिया, तो वो कैसे समझेगी? तुमने क्या उसे कभी अपने दिल की बातें बताई कि मैं मुझे ये पसंद है, ये नहीं पसंद है, मेरे साथ ये हुआ जिसकी वजह से आज मेरा स्वभाव ऐसा बन गया है, मुझे एक बेहतर इंसान बनने में मेरी मदद करो। ये बातें कौन बोलता है? हर इंसान बोलता है मैं जो हूँ जैसा हूँ परफेक्ट हूँ, मेरे में तो कोई कमी ही नहीं है। ये तो दूसरों से पूछो ना तुम में क्या कमी है। वर्षों पहले सैमी डेविस जूनियर का एक टेलीविजन शो हुआ था। एक रात मैंने उसे स्टीव लॉरेंस और आईडी गॉर्मे का साक्ष मतलब इंटरव्यू लेते हुए देखा। इस जोड़े की मुलाकात दोनों लोकप्रिय गायकों के रूप में एक टेलीविजन शो में हुई थी, जहां वे दोनों मेहमान थे। वहां से उनसे प्यार उन्हें प्यार हो गया, उन्होंने शादी कर ली और साथ मिलकर परिवार का पालन पोषण शुरू किया, मतलब कि एक फैमिली शुरू की। उन्होंने कलाकार के रूप में एक साथ दौरा करना भी जारी रखा। सैमी ने आईडी से पूछा कि उनकी लंबी और खुशहाल शादी का रहस्य क्या है। आईडी ने पूरी ईमानदारी से उत्तर दिया, हम कोशिश करते हैं कि सड़क पर भी कभी भी सार्थक बातचीत ना हो। मतलब कि जब हमें कोई खास बात करनी है, ज़रूरी बातें करनी है, तो उसे ऐसे हल्के में नहीं ले लेते कि सड़क पे कर ली, कहीं चलते फिरते कर ली। नहीं, निस्संदेह मैं जानता था कि वे इसे सफलतापूर्वक प्रबंधित नहीं कर सकते। मैं तुरंत उन्हें ड्रेसिंग रूम में किसी ऐसे मुद्दे पर चर्चा करते हुए देख सकता था जिसके लिए इंतज़ार नहीं किया जा सकता था। तो उन्होंने कहा कि हम कोई भी मीनिंगफुल कॉन्वर्सेशन जो है वो कहीं पर भी ऐसे ही नहीं कर लेते। तो उसने वो जो क्या था, जो ले रहा था इंटरव्यू, उसने अपनी कल्पना में उन्हें ड्रेसिंग रूम में, शो के ड्रेसिंग रूम में डिस्कशन करते हुए इमेजिन किया और उसने समझा कि अगर इन्हें कोई बात करनी है अकेले में एक दूसरे के साथ ये बात करते हैं और आ, जो चीज़ अगर बहुत ज़रूरी है तो वो ड्रेसिंग रूम में चले जाएंगे, किसी खास जगह पर चले जाएंगे, शांति से वहाँ बैठ के ढंग से बात करेंगे और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। हम अक्सर रिश्तों और उनके द्वारा उत्पन्न कार्यों से बचने के तरीके ढूंढते हैं। जब हम साथ होते हैं तो हम टेलीविज़न से अपना ध्यान लगातार भटा भटकाते हैं। <laughs> आ 1980 से लेकर आदमियों को आदत पड़ गई, काम से आना है, टीवी के आगे बैठना है, एक दो घंटे टीवी देखना है और फिर सो जाना है। नंबर वन, रिश्ते खत्म हो गए। नंबर टू, सेक्स लाइफ बर्बाद हो गई। नंबर थ्री, बच्चों को टाइम नहीं दे पाए। कैसा, क्या मतलब क्या है इस जिंदगी का, इस परिवार का, अगर आप एक दूसरे से बात भी नहीं करते हैं तो। हम वहाँ हैं एक साथ, लेकिन एक साथ फिर भी नहीं हैं। हम दोनों एक ही चीज़ देख रहे हैं, लेकिन हम वास्तव में एक दूसरे के साथ नहीं हैं। और जो आप टीवी पे देख रहे हो, अपनी अपनी सोच के हिसाब से देख रहे हो, एक दूसरे के साथ डिस्कस करके एक नतीजे पर नहीं पहुंच रहे हो। टेलीविज़न शो हमें व्यक्तिगत रूप से जुड़ने से रोकते हैं या हमें अपने बच्चों की देखभाल करने से भी रोकते हैं। उस ज़माने में टेलीविज़न शोज़ हुआ करते थे, आज के ज़माने में टेलीविज़न शोज़ तो हैं ही, उसके साथ में ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं, कंप्यूटर्स हैं, हम ट्यूब को असली बेबसिटर बेबी सिटर के रूप में चुनते हैं। टेलीविज़न के आगे बच्चों को बिठा दिया, आजकल बच्चों के हाथ में फ़ोन दे दिया और उस पर कार्टून्स लगा दिए, टैब दे दिया। जहाँ हम लंबी सैर कर रहे होते हैं और युवाओं के अंतहीन सवालों का जवाब दे रहे होते हैं, पुस्तकालय जा रहे होते हैं, बतखों को खाना खिला रहे होते हैं या जो कुछ भी सीधे हमारे बच्चों से संबंधित होता है, हम टेलीविज़न चालू करते हैं और उनके देखने के लिए एक कार्टून शो ढूंढ लेते हैं। मतलब पहले के ज़माने में, हमारे ज़माने में हम लोग वॉक पे जाते थे, साथ में पेंटिंग करते थे, कविता सुनते थे, गाना गाते थे, बातें करते थे, सिलाई कढ़ाई करते थे, माँ बाप को बोलते थे हमें सिखाएँ, वो हमें सिखाते थे, खाना बनाना सीखते थे, दोस्तों के साथ आँगन में खेला करते थे और पूरा दिन उनके साथ बिताते थे। औरतें जो होती थी वो घर में मिठाइयाँ, अचार, फरसान बनाने में बिजी होती थी या सिलाई कढ़ाई करने में बिजी होती थी। ना किसी टेलर की ज़रूरत पड़ती थी, ना रेडीमेड स्नैक्स के मॉल्स की। जो मॉल्स हैं वो रेडीमेड स्नैक्स से भरे हुए हैं। वो स्नैक्स जो हमारी नानी दादी घर में बनाया करती थी, उन सब दुकानों की ही ज़रूरत नहीं पड़ती थी, क्योंकि सभी अपने घर में बनाते थे, पैसा बचता भी था, औरतें बिजी रहती थीं, शुद्ध खाना मिलता था जिसमें प्यार भरा होता था और बच्चे भी स्वस्थ रहते थे। बच्चों की परवरिश सही तरीके से होती थी और उनको संस्कार सिखाए जाते थे। आज क्या होता है, टीवी लगा दिया, टैब लगा दिया, फोन दे दिया, इस पे शो देखो, बिजी हो जाओ, मुझे मेरे फोन के ऊपर अपनी फ्रेंड से बात करने दो, या पापा जो हैं वो मैं काम कर रहा हूँ, व्यापारी से बात कर रहा हूँ, या मैं स्टाफ से बात कर रहा हूँ, या बॉस से बात कर रहा हूँ, या अपने अकाउंट्स कर रहा हूँ। अपने बच्चों के सीधे तौर पर जुड़ने का विकल्प चुनकर हम उन्हें टेलीविज़न के माध्यम से बड़ा होने दे रहे हैं, जबकि टेलीविज़न के ऊपर दुनिया भर की नकारात्मक माइंड प्रोग्रामिंग होती है। कोई भी न्यूज़ चैनल पे सच नहीं बताया जाता। हर प्रोग्राम में सेक्स, वायलेंस, ड्रग्स, आजकल लेस्बियन, गे, ट्रांसजेंडर, ये चीज़ें बताई जाती हैं। अगर आप बच्चों के सामने TV, OTT platforms, tab, cartoons यही सब रखेंगे तो बच्चे क्या सीख कर बड़े होंगे और फिर वो क्या करेंगे? जो लोग नेटवर्क चैनल प्रोग्राम करते हैं उनका बच्चों के लिए एक विशिष्ट एजेंडा होता है, ये हम सब जानते हैं। उनमें उपभोक्ता बनने और ये स्वीकार करने की उनकी क्षमता शामिल है कि खरीदारी अंतहीन आ, के खिलौनों की खरीदार खरीदारी नए खिलौनों की एक अंतहीन श्रृंखला खरीदना एक सार्थक प्रयास और एक अच्छी मूल्य प्रणाली है जो हमें खुश करेगी। बचपन में टीवी पे देखा, मम्मी न्यू टूथपेस्ट आई है, ये वाली टूथपेस्ट लाओ ना। क्यों? क्योंकि टीवी पे देखा, चाहे वो महँगी है, चाहे वो आपकी सेहत के लिए नहीं है, अच्छी नहीं है। पुराने ज़माने में हर्बल विको वज्रदंती सब यूज़ करते थे। उसके बाद आ गया कॉलगेट, दांत चमकते हैं। फिर आया नमक वाला कॉलगेट, फिर आया नींबू वाला कॉलगेट, और उन सबके अंदर क्या है? फ्लोराइड। फ्लोराइड क्या करता है? आपके पीनियल ग्लैंड को डी कैल्सिफाई करके उसे ब्लॉक करता है, जिससे आपका दिमाग जो कम से कम 20-25 प्रतिशत चलना चाहिए, 5 परसेंट चलता है। और बच्चे यही सीखते हैं, भले ही खिलौने हम में से किसी और हम में से किसी को भी लंबे समय तक की खुशी नहीं रखते। No, one second, what it means is कि और बच्चे यही सीखते हैं कि खिलौने जो हैं वो बहुत देर तक खुशी नहीं देते। आप कितने दिन एक खिलौने के साथ खेल लोगे, आप बोर हो जाओगे। और आपने जो टीवी के ऊपर उन्होंने ये देखा कि आज ये खिलौना आया, कल वो नया खिलौना आया, आज ये चीज़ आई, कल वो चीज़ आई, इस तरह से बच्चे सीखते हैं कि कोई भी चीज़ आपको ज़िंदगी में परमानेंट जॉय और हैप्पीनेस और प्लेजर नहीं दे सकती। ये सारी ज़िंदगी की सारी चीज़ें टेम्पररी प्लेजर्स हैं और यही चीज़ें वो सीखते हैं और अपने रिश्तों में टेम्पररी प्लेजर ढूंढते हैं। मतलब one night stand, fling, temporary cold sex for the convenience of it, friends with benefits. तो ये उनको किसने सिखाया? इनडायरेक्टली हम ही ने। हमारे पास घास काटने, रेंकने और निराई करने जैसे काम हो सकते हैं। यह चिंतन मनन का अच्छा अवसर हो सकता है। हालाँकि अगर हम पक्षियों, हवा और सन्नाटे के बजाय आईपॉड या बूम बॉक्स को सुन रहे हैं तो वह हम वह अवसर चूक गए हैं। <laughs> फिर कंप्यूटर गेम भी हैं। कई लोगों के लिए खाली समय कंप्यूटर गेम का समय है। ऐसा लगता है कि यह मनोरंजन का एक अच्छा तरीका है क्योंकि इसमें आराम भी है, और फिर भी ऐसे खेलों को अत्यधिक खेलने से हमारे भीतर क्या चल रहा है इसके बारे में किसी को पता नहीं चलता। हमारे जीवन में महत्वपूर्ण दूसरों के साथ तो बिल्कुल भी नहीं। मतलब हमारी ज़िंदगी में जो हमारे आ, खास लोग हैं या पति या पत्नी हैं, उनको तो बिल्कुल भी नहीं। मच और ख़ास करके ऐसे लोगों के साथ वक्त भी नहीं बिताना पड़ता, मतलब उनसे बातें नहीं करनी पड़ती, उनको बताना नहीं पड़ता और ना उन्हें समझ में आता है कि हमारे बीच क्या चल रहा है। नकारात्मक ध्रुविता कहाँ गया? नकारात्मक रूप से ध्रुविता लोगों को हमारी सरकारों और संस्कृतियों की शक्ति का उपयोग जारी रखने के लिए रूप से नकारात्मक रूप से ध्रुविता ध्रुवीकृत लोगों को नकारात्मक रूप से ध्रुवीकृत लोगों को हमारी सरकारों और संस्कृतियों की शक्ति का उपयोग जारी रखने के लिए पहली बात ऐसा इसलिए होना चाहिए ताकि सकारात्मक रूप से उन्मुख लोग विचलित हो जाएं और वास्तविक घटनाओं पर ध्यान देना बंद कर दें। मतलब ये जो नकारात्मक सेल्फिश लोग हैं, ये लोग अपनी ताकत का इस्तेमाल हमारे सत्ता में या हमारी सभ्यता में इस तरह से करते हैं कि सबसे पहली जो ज़रूरत है वो ये है कि जो लोग सकारात्मक हैं उन्हें एक दूसरे से दूर कर दो और उन्हें सच्ची घटनाओं से उनका ध्यान हटा के इन फिजूल की चीज़ों में उनका ध्यान लगा दो, स्पोर्ट्स में लगा दो। इंडिया पाकिस्तान का मैच चल रहा है, पता है, सारे काम धाम छोड़ के फोन पे लगे हैं, बीवी को बोल रहे हैं आज बॉयज नाइट आउट है, आज मैच है। तो इस तरह की चीज़ों में गवर्नमेंट ने और ताकतवर लोगों ने हम लोगों को ध्यान भटकाने के लिए जनसंचार माध्यम ध्यान भटकाने का के ऐसे साधन हैं, ध्यान भटकाने के लिए ये सब किया है और हम उन्हें अक्सर चुनते हैं। वो बोलते हैं, हम करते हैं, पागल तो हम हैं। जब तक लोग केवल तभी टेलीविजन चालू नहीं करते जब वे एक विशिष्ट कार्यक्रम देखना चाहते हैं, तब तक ट्यूब चालू ही रहेगा, चाहे स्क्रीन पर कुछ भी चल रहा हो। आपके स्क्रीन पर कुछ भी, पुराने ज़माने में ऐसा होता था कि हमारे ज़माने में शाम को छः बजे टीवी शुरू होता था, नौ बजे बंद हो जाता था और शाम के छः से नौ में मुश्किल से कोई एक आधे घंटे का प्रोग्राम था जो हम लोगों को पसंद था, वो भी रोज़ नहीं, कभी कभी। थर्सडे को चित्रहार आता था, नहीं थर्सडे को गुलशन गुलशन फूल खिले तबस्सुम का आता था, जिसमें वो किसी एक्टर की का इंटरव्यू लेती थी। और मेरे ख्याल से फ्राइडे को फूल खिले हैं गुलशन गुलशन और चित्रहार। सैटरडे को एक रीजनल फिल्म आती थी छः बजे और संडे को एक हिंदी फिल्म आती थी, पुरानी 1940s 50s 60s की। तो वो खास उतना समय होता था जब टीवी देखते थे, उसके अलावा कभी टीवी चलता ही नहीं था। सुखी थे।
आज की डेट में चाहे कोई टीवी देख रहा है या नहीं देख रहा है, चाहे टीवी पे जो आ रहा है वो कोई सुन रहा है, समझ रहा है, नहीं सुन रहा है, वो चलता रहता है। उससे होता क्या है कि टीवी पर अगर कोई गलत चीजें भी बोली जा रही हैं, सिखाई जा रही हैं, वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में घुस रही हैं। आप चाहो ना चाहो वो आपको इनडायरेक्टली माइंड प्रोग्राम कर रही हैं वो करने के लिए जो गवर्नमेंट चाहती है कि आप करें, ताकि आप गवर्नमेंट की सच्चाई ना देखें, आप समाज की सच्चाई ना देखें, अपनी सच्चाई के अंदर ना झांकें, अपने मन में ना झांकें, मेडिटेशन ना करें, आप भगवान को ना पहचानें, अपने हस्बैंड या वाइफ को ना पहचानें, उनसे बात ना करें। तो फिर हम टीवी को पूरी तरह से बंद करने और बातचीत या संयुक्त परियोजनाओं में एक दूसरे के साथ संलग्न होने की बुद्धि के बजाय देखने के लिए अपने विकल्पों में से सर्वश्रेष्ठ को चुनते हैं। कुछ बात करनी है आपसे। हाँ ठीक है, अभी ये प्रोग्राम देखने दे। फिर आधे घंटे बाद प्रोग्राम खत्म हो गया। कुछ बात करनी है, खाना तो खिला दे पहले। फिर खाना भी खा लिया। कुछ बात करनी है, नींद आ रही है, सोने जा रहा हूं, कल बात करेंगे। क्या किया? आप दोनों के रिश्ते में जो इम्पोर्टेंट बात थी, जहां पर हो सकता है वो कुछ भी कहना चाह रही हो, शायद वो कहना चाह रही हो मैं प्रेग्नेंट हूं, शायद वो कहना चाह रही हो कि मुझे आपसे डिवोर्स चाहिए, शायद वो कहना चाह रही हो कि मुझे कैंसर हो गया, शायद वो कहना चाह रही हो कुछ भी इम्पोर्टेंट हो सकता है, पर क्योंकि उसने आपसे परमिशन ली, आपकी फ्री विल को इन्फ्रिंज नहीं किया, आपका सम्मान किया फ्री विल का और आपका, तो आपने उसे टेकन फॉर ग्रांटेड ले लिया। टीवी इतना इम्पोर्टेंट है कि एक दूसरे से बात करने का या घर में एक दूसरे के लिए छोटे-छोटे कामों में मदद करने का आपको समय नहीं है, तो फिर ऐसे रिश्तों में रहने का फायदा क्या? अकेले रहो, शादी क्यों करनी है और बच्चे क्यों पैदा करने हैं? अगर बच्चों के लिए समय नहीं है तो बच्चे पैदा करने की भूल कभी मत करना। मैं किसी और को वह सिफारिश नहीं कर सकता जो मैं खुद पाखंडी हुए बिना नहीं करता। इसीलिए मैं आपसे अपने टीवी या आईपॉड से छुटकारा पाने के लिए नहीं कहता। वो कहती है कि जब तक मेरे अंदर एक गलत आदत है, मैं किसी और को नहीं कह सकती कि इस आदत को छोड़ो। तो पहले अपनी आदत बदलो। मतलब मैं तो सारा दिन यहाँ लैपटॉप पे होती हूँ, तो मैं किस मुंह से कहूँ कि लैपटॉप पे मत रहो, टेलीग्राम पे मत रहो, फोन का इस्तेमाल मत करो, टीवी मत देखो, मैं कैसे कहूँ?
पर मैं अपना काम कर रही हूँ, क्योंकि अगर मैंने ये बातें आप सभी तक पहुंचानी है तो मुझे तो यहाँ पर वो क्या कहते हैं सत्संग का आयोजन करना पड़ेगा जब देश के सारे कोनों से लोग। और मैं तो क्या, मैं तो सिर्फ पढ़ रही हूँ। आप अपनी, आप मत देखिए, आप बुक डाउनलोड कर लीजिए, उसकी हार्ड कॉपी प्रिंट आउट लीजिए और उसको पढ़िए बैठकर, कोई ज़रूरी नहीं है। पर कितने लोग ऐसा करते हैं। मेरे पास आज कम से कम, कम से कम 25 किताबें पड़ी हैं जो मैंने खरीदी थी, न जाने कितने सालों से इकट्ठा करी हूँ। मुझे ये पढ़नी है, मुझे ये पढ़नी है, मुझे ये करना है। लॉ ऑफ लाइफ जो मैं, मैं उस दिन शुरू करना चाहती थी, कब कितने सालों से, 10 साल से मेरे पास पड़ी, मैं आज तक वो पढ़ नहीं पाई हूँ, क्योंकि हम लोग और कामों में इतने बिजी हो जाते हैं, टीवी, फोन और चीज़ें, कि हम अपनी सोशल लाइफ को पीछे छोड़ देते हैं। सोशल लाइफ कहाँ है? जहाँ आप फ्रेंड्स से मिलो, उनसे बातें करो, अपने रिश्तेदारों को फ़ोन करो, उनसे बातें करो या उनके घर जाके उनसे मिलो। आज बॉम्बे जैसे शहरों में तो एक दूसरे के घर जाना मतलब मुसीबत हो गया है। घर से निकलने से पहले 100 बार सोचना पड़ता है, सोचते सोचते 6 महीने बाद निकलते हो आप। लेकिन आपके घर में जो लोग मौजूद हैं उनसे तो आप दोस्ती कर सकते हो ना, उनसे तो आप रिश्ते बना सकते हो, संबंध प्रेम के बना सकते हो। मैं बस हम सभी से इस तरह के विकर्षणों के उपयोग के प्रति सचेत रहने के लिए कहती हूँ। शो और संगीत का आनंद लें, मतलब कि आप प्ले देखने जाएं, क्लासिकल म्यूजिक के शोज देखने जाएं, लेकिन अपने आप से और अपने जीवन के रिश्तों से जुड़ने के लिए भी समय निकालना याद रखें। शो और संगीत का आनंद मतलब ये भी है कि आप अगर टीवी पे कोई खास ऐसा शो है जो आप, आपको कुछ पसंद है बहुत ज़्यादा, या कुछ संगीत है जो आपको पसंद है सुनना, कोई मूवी है जो आपको पसंद है, उसके लिए एक, एक टाइम स्लॉट रखें कि दिन में अपने दिन के समय को, वक्त को प्रायोरिटाइज करना सीखो कि मुझे दिन में आधा घंटा इस चीज़ को देना है क्योंकि मुझे संगीत पसंद है, मुझे आधा घंटा संगीत सुनना है क्योंकि उससे मुझे खुशी मिलती है। मुझे अब नहाते हो ना, खाना खाते हो ना, बाथरूम जाते हो ना, उसके लिए टाइम निकालते हो ना, तो एक दूसरे के लिए क्या दिन में आपके पास एक घंटा नहीं है? टीवी देखने वाला या नेट सर्फर या गेमर होने की गलती जरूरी नहीं कि उन गतिविधियों को करने में हो। नहीं, wait, error of being a TV watcher और नेट सर्फर और gamer is not necessarily in doing those activities. मतलब कि टीवी देखना, नेट सर्फ करना, गेम करना, आ, इससे ये नहीं है कि आप उसके अधीन हो जाएं और एडिक्टेड हो जाएं। कुछ खेलों में अपने आप में बहुत कम या कोई नकारात्मक ध्रुवीकरण नहीं है। मतलब कुछ चीज़ें ऐसी हैं, कुछ गेम्स ऐसे हैं, जैसे कि आप यूट्यूब पर आध्यात्मिक जो किताबें मैं पढ़ रही हूँ उसको सुन रहे हैं, तो वो नेगेटिव नहीं है। बाकी चीज़ें जो हैं, जो वीडियो गेम्स होते हैं या हॉलीवुड बॉलीवुड की बहुत सारी फिल्में, वो आपको नेगेटिव ध्रुवीकरण, नकारात्मक ध्रुवीकरण की तरफ प्रोत्साहित करती हैं, आपको सेल्फिश बनना सिखाती हैं, जलन करना बताती हैं, पोजेसिव क्या बोलते हैं उसको, ज, गुस्सा। Angry young man, Amitabh angry young man बना, उससे पहले बॉम्बे में गुस्से के बारे में किसी ने सुना नहीं था, ना कोई शिवसेना थी, ना कोई दाऊद था, मतलब दाऊद तो होगा, पर इस तरह की चीजें नहीं होती थी। जब से उसकी जंजीर फिल्म आई, तब से लोगों को लगा कि मर्द बनना है तो फालतू का बिना मतलब का गुस्सा दिखाते रहो, इससे मर्दानगी नहीं दिखती है। एटीट्यूड दिखाने से मर्द नहीं बन जाते हो। असली मर्द बनना है तो प्रोटेक्टिव बनो और लविंग बनो। एंग्री यंग मैन की छवि ऐसी इस देश के ऊपर छाई कि सारे के सारे एंग्री यंग मैन ही बन गए। जरा सी बात करो तो ठा गोली मारते हैं शब्दों से। उदाहरण के लिए सॉलिटेयर निर्दोष है, सॉलिटेयर निर्दोष है, सॉलिटेयर गेम जो पत्तों का गेम खेलते हैं। हालांकि युद्ध आ, मैं बहुत खेला करती थी पहले। हालांकि युद्ध उन्मुख गेम जो गेमर्स को ट्रिगर खींचने के बारे में कभी झिझक को खत्म कर देते हैं, निश्चित रूप से अन्य लोगों को केवल लक्ष्य के रूप में देखकर हमारे नकारात्मक ध्रुवीकरण का संकेत देते हैं। खिलाड़ियों के लिए त्रुटि हमारे अवसरों को ध्रुवीकरण करने और बढ़ने की अनुमति देता है। मेन बात ये, गेम बोर्ड पर अनुमति देता है, पर ग्रेजुएशन की ओर किसी का ध्यान न जाना। एक मिनट, ये इसको ज़रा मैं ठीक से पढ़ूं। Solitaire for instance is innocent, although combat oriented games, मतलब कि लड़ाई झगड़े वाले जो गेम्स होते हैं, तलवार वाले, इसको गोली मार दी, उस पर गाड़ी चढ़ा दी, कंपटीशन वाले, ये जो होते हैं उसके अंदर एक इंसान एक पल के लिए भी झिझकता नहीं है अबाउट पुलिंग ट्रिगर्स।
That cause gamers to lose all hesitation about pulling triggers are certainly suggestive of polarizing negatively by seeing other people only as targets. जिसमें आप सामने वाले को, हाँ तो इसको तो गोली मारनी है, इसको तो अपने रास्ते से हटाना है, कितना सहज समझ लिया उसको, तो वो आपकी एक दिमाग में बैठ जाती है बात, और वो आपको नेगेटिवली सबकॉन्शियसली पोलराइज कर रही है, पर ये आपको तो नहीं पता है। और इस तरह से आप अपने आध्यात्मिक उन्नति से दूर हो रहे हो, अपने मल्टी डायमेंशनल गेम बोर्ड से दूर हो रहे हो, और आपको पता भी नहीं चला। हम चाहते हैं कि बेहतर हो कि लोग एक दूसरे से प्रेम करें और एक दूसरे के साथ वक्त बिताएं। ये जो रिश्तों के बीच जो DISTRACTIONS आ गए हैं, मतलब रिश्तों में एक दूसरे से दूर करने के लिए, आ, लोगों को एक दूसरे से दूर करने के लिए जो इन लोगों ने DISTRACTIONS डाले हैं, जिसको हमने बड़े प्यार से अपना लिया है, उनको अपनी जिंदगी से दूर निकालने का तरीका ढूंढो। वक्त आ गया है। अगर आपको अपने ऑरेंज रे को, अपने हार्ट चक्र को ओपन करना है, तो अपने पहले नीचे के तीन चक्र को अनब्लॉक करो। That uh, chapter is now over and sorry कल नहीं कर पाई मैं। Um, आज नेक्स्ट चैप्टर भी कर लूंगी, और नेक्स्ट चैप्टर मतलब चैप्टर एक ही है, लेकिन उसके अंदर जो नेक्स्ट सेक्शन है जो है orange ray and sexuality. I will try and do it today. Goodbye.